ये देखिए आपके आंखों के सामने हम दिखा रहे हैं मालिक सब ने कितना बड़ा गलती कर देता है। ये एक तो घर बना लेता है, घर बनाने से पहले ये सब नहीं सोचता है जो हम लोहे का गेट लगाएंगे या ग्रिल लगाएंगे, कुछ भी लगाएंगे। प्लास्टर करने से पहले ये देखिए, अगर पतला पतला प्राइमर भी ये लोहे ग्रिल गेट पे अगर लगा रहा था तो ये बिल्कुल सेपरेट रहता और अच्छा देखने में भी लगता। अभी देखिए कितना मसाला सब जो है इस पर चिपक गया है और एक तो डबल खर्चा इसमें आ गया। जो प्राइमर लगने का है वो तो लगेगा ही, पर इस पे लेबर मिस्त्री कॉस्ट ज़्यादा लग गया। जो एक दिन में हो जाता अब वो दो दिन सफाई करने में ही लगेगा और उसके बाद जो इस पे प्राइमर लगेगा वो भी खर्चा लगेगा। तो चलिए दोस्तों आज हम दिखाते हैं जो ये गलती आप न करें, इस कारण इस वीडियो को आज पूरा देख लीजिए। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ये सब बहुत बड़ा गलती होता है, प्लास्टर करने से पहले अगर पतला सा भी ये इस पर प्राइमर लगा देते तो ये इतना गंदा नहीं होता, और जो भी गंदा होता तो थोड़ा सफाई करते बस निकल जाता। लेकिन अभी जंग ने पूरा बर्बाद कर दिया है। देख लीजिए, एक तो पानी का तराई बार बार करता दीवार पे, वो भी पानी से भी देखिए कितना लग रहा है। तो चलिए सबसे पहले इसको हम सफाई करते हैं। तो ये रहा दोस्तों अस्सी नंबर का पट्टे वाला रेक माल। तो इससे आज अच्छी तरह से घिसाई करेंगे और उसको जो है पूरा रगड़ाई करके जंग को साफ करके उसके बाद प्राइमर करेंगे। तो सबसे पहले आप ये पट्टे वाला श्रेष लीजिए। अगर दोस्तों आपके घर में भी ऐसे ही काम हो रहा है तो आप सावधान हो जाइए दोस्तों। पहले प्लास्टर करने से पहले ग्रिल गेट जो भी लगा रहे हैं कम से कम एक कोट प्राइमर कर लीजिए, उसके बाद आप प्लास्टर सब करवा लीजिए ताकि ये गेट सब बचा रहे। तो देख सकते हैं दोस्तों अच्छी तरह से इसको पहले हम अस्सी नंबर पट्टे वाले रेकमाल से अच्छी तरह से सफाई कर लेते हैं। जितना सफाई होगा उतना फ्रेश आएगा, लगेगा जहाँ कुछ इस पे हुआ है। तो ये इसमें हमको दोस्तों ग्रिल गेट बहुत सारा था, रगड़ाई करते करते दो दिन इसमें निकल गया, इतना चिपक गया था सीमेंट सब। देख सकते हैं कितना सफाई हुआ, तो पर भी इसका दाग धब्बा कुछ न कुछ है ये है, लेकिन वो पूरा अंदर घुस गया है। तो पूरा हम सफाई कर लिए हैं। सफाई करने के बाद चलिए आपको दिखाते हैं। ये रहा दोस्तों सफाई होने के बाद, रगड़ाई होने के बाद जो है इसको अच्छी तरह से पहले सफाई करेंगे, ब्रश से साफ़ करेंगे। जो भी पुराना कपड़ा सब रहेगा रगड़ रगड़ के सफाई करना है। जो भी इस पर धूल मिट्टी कण रहेगा सारा साफ करके और उसके बाद हम इस पर प्राइमर का एक कोट करेंगे। तो अभी सफाई हो रहा है दोस्तों, सफाई होने के बाद हम इस पर प्राइमर करेंगे। तो चलिए और भी छोटा सा गेट सब है, दो तीन गेट है और ग्रिल सब है, दरवाजे सब में लगा हुआ है, तो उसमें हम करेंगे। तो हमने यूज आज किए हैं इंडिगो का REDOXIDE metal primer gold series. ये इंडिगो कंपनी का है मेटल प्राइमर, लोहे पर अधिकतर ये लगाया जाता है दोस्तों। लकड़ी के अलग और लोहे के अलग और दीवारों के अलग अलग प्राइमर आता है। तो ये रहा दोस्तों, देख सकते हैं एक हज़ार पर रहा है चार लीटर बाल्टीन का, पर इसमें डिस्काउंट भी है दोस्तों, बीस पच्चीस परसेंट डिस्काउंट भी है। और ये रहा देख सकते हैं पेंट थिनर, ये तारपीन तेल है दोस्तों, थिनर है एक तरह का, ये लूज थिनर है, हाई वाला थिनर नहीं है जो पॉलिश में यूज होता है। तो सबसे पहले बाल्टी खोलने से पहले अच्छी तरह से हिला डुला लेते हैं, जो कि अंदर जो लिक्विड रहेगा और पेस्ट रहेगा वो मिक्स हो जाए। तो सबसे पहले डब्बा खोल लेते हैं। डब्बा खोलने के बाद ये दोस्तों सिर्फ लोहे पर जो है, लोहे गेट ग्रिल पर लगाया जाता है ये प्राइमर। तो ये दोस्तों आप सबसे पहले एक डंडा ले लीजिए, डंडे से हमको तो सरिया मिल गया दोस्तों, सरिया मिल गया, बस उसी से पहले अच्छी तरह से इसको बाल्टी के अंदर जो पेस्ट बैठा रहता है वो पेस्ट को अच्छी तरह से मिलाते मिलाते कम दस पंद्रह मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। जो अंदर में पेस्ट बैठा रहता है वही मेन काम का है। तो लिक्विड तो वैसे ही रहता है, पर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद जितना आपको मर्जी उतना आप निकाल के कर सकते हैं। देख सकते हैं और भी मिक्स होगा तो मिक्स कर लेते हैं और दूसरी बाल्टी में अल्टी पल्टी मार लेते हैं। उसके बाद जो है हम करना स्टार्ट करेंगे। देख सकते हैं अभी कितना मोटा है, इस अंदर भी और पेस्ट बैठा हुआ है। तो आधा आधा पलटी मार लेते हैं। उसके बाद और भी कुछ मिक्स करते हैं और थोड़ा सा तारपीन तेल इसमें हम मिक्स करेंगे। उसके बाद जो है इसमें हम लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये रहा दोस्तों तारपीन का तेल। हम दोनों डब्बा में पर लीटर पे आप दोस्तों दो सौ एम एल आप यूज कर सकते हैं। वैसे तो आप सौ एम एल यूज करिए, पर दो सौ एम एल तक आप यूज कर सकते हैं पर लीटर पे। तो देख सकते हैं हम दोनों में मिक्स कर लिए और अच्छी तरह से फेंटा मार लेते हैं और मिला लेते हैं। उसके बाद करना हम स्टार्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मिला लिया। अब ब्रश से आप देख लीजिए, अब ठीक ठाक बन गया है, ज़्यादा मोटा और नहीं पतला है, ब्रश चलने वाला हो गया। तो अब हम सिर्फ ऊपर से अब नीचे की ओर करते चले जाएंगे। दोस्तों ये रहा मेटल प्राइमर, लोहे ग्रिल गेट सब में यूज होता है, ये दीवारों सब पे नहीं होता है। अगर टीना पर भी, टीना पर भी आप कर रहे हैं तो टीना के लिए जो जिम प्राइमर अलग आता है वो आप यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं, बस अभी अगर दोस्तों आप लोग को भी अगर एक जल्दी पेंट करना हो इसके ऊपर, प्राइमर के ऊपर, तो एक कोट काफ़ी है। अगर बाद में आप सोच रहे हैं छः महीना साल भर बाद हम पेंट करेंगे, तो मेरे ख्याल से आप डबल कोट प्राइमर लगा के अभी छोड़ दीजिए। बस एक दिन सिंगल कीजिए, सूख जाने के बाद दूसरा दिन आप डबल करके छोड़ सकते हैं। या आप इसके ऊपर पेंट करेंगे दो या चार दिन, पाँच दिन, दस दिन के बाद, तो डबल कोट प्राइमर करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप सिंगल कोट पर ही आप पेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने अंदर बाहर जो है ये प्राइमर कंप्लीट कर दिए हैं। तो जो भी ग्रिल गेट सब है सब हम कंप्लीट कर दिए हैं अंदर बाहर जहाँ हम है। तो दोस्तों पहले वाला अगर वीडियो आप नहीं देखे, दीवार में वॉल पुट्टी डैम प्राइमर कैसे किया जाता है, जो दीवारों में प्राइमर कैसे किया जाता है, सारा वीडियो इसके डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, वहाँ से भी आप देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पर भी देख सकते हैं। अब देख लीजिए बिल्कुल कंप्लीट हो गया, कितना सफाई हो गया, कितना अच्छा लग रहा है। इससे पहले का देखिए, पहले का देखिए कितना बुरा हाल था गेट का, लेकिन हम दो तीन दिन सफाई करके उसके बाद प्राइमर लगाएं तो अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों अगर वीडियो से जानकारी मिला हो अच्छा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे दोस्तों।